हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका हमारे चैनल Gharelu Tips and Tricks में। दोस्तों, आज फिर मैं आपके लिए बिल्कुल नया और यूजफुल वीडियो लेकर आई हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं उस वीडियो को। बारिश का मौसम आते ही हमारी छत हमारे आँगन पर बिल्कुल ही काई जमने लग जाती है। चाहे हम कितनी भी साफ सफाई रखें, कितना भी झाड़ू लगाएं, उसके बाद भी बहुत तेजी से काई जमने लग जाती है। तो यहाँ देखिए मेरी आँगन में आप देख रहे हैं बहुत ज़्यादा चिकनापन आ गया है और जगह-जगह आपको यहाँ पर हरे-हरे काई जमा दिखाई देंगे और कई जगह तो बहुत मोटी-मोटी काई की एक परत सी जम चुकी है। नीचे तो पानी रुकने के कारण ऐसा हो जाता है, लेकिन बरसात के दिनों में दीवालों पर भी मोटी-मोटी काई की जिद्दी परत जम जाती है। तो देखिए कितना गंदा लगता है। यहाँ देखिए ये जो मेरी तुलसी की क्यारी है वहाँ की दीवारों पर भी हरे-हरे रंग की काई जमा हो गई है। पूरे जमीन में भी चिकनापन हो गया है। दोस्तों इसे देखकर लगता नहीं कि ये आसानी से साफ हो पाएगी, तो घबराइए मत, आज मैं आपको बहुत ही आसान सा तरीका बताने वाली हूँ इसे साफ करने का, जिससे आप जिद्दी से जिद्दी काई को आसानी से साफ कर सकते हैं, वो भी बिना मेहनत के। यदि हमारे घर के आँगन में छत पर या कहीं पर भी काई लग गई हो तो उसे हम किस तरह से हटाएं, चलिए देखते हैं। तो काई को हटाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है चूना, खाने वाला नहीं बल्कि ये जो चूना है जिसे हम दीवारों पर लगाते हैं, पेंट करते हैं, आप सबको पता ही होगा। पर आज इसका यूज़ करेंगे हम काई को साफ करने के लिए। दोस्तों ये ना सिर्फ दस रुपए का है, ये बहुत सस्ता मिलता है। दस रुपए में मुझे ये एक केजी मिला है। इतना सारा भी नहीं लगेगा हमें, बस सिर्फ आधे चूने से हमारा काम हो जाएगा पूरा। और इस चूने से मैं आपको इस आँगन को साफ करके दिखाऊंगी। ये मेरे यूज़ किए हुए नुस्खे हैं जिससे आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलने वाला है। दोस्तों तो वीडियो को पूरा देखें, बिल्कुल भी मिस ना करें। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो इस चूने को हमें सभी काई वाली जगहों पे इसे अच्छे से लगा देना है। ये देखिए मैं इसे कैसे लगा रही हूँ। इस चूने को मैं थोड़ा-थोड़ा सभी जगह फैला के लगा रही हूँ। ये बहुत ज़्यादा नहीं लगता हमें, बस थोड़े से चूने से हमारा काम हो जाता है आसान। देखिए मैंने नीचे की दीवारों पर भी सभी जगह पे इसे अच्छे से मिला लिया है, क्योंकि काई बहुत ज़्यादा जमा है।
लेकिन इसे लगाते लगाते मैं सोचने लग गई कि अगर ये साफ नहीं हुआ तो फिर तो आज मेरी हाथों की हालत होने वाली है खराब, इसे घिस घिस कर। तभी मेरी मम्मी ने मुझे कहा कि घबराओ मत, ये जो ट्रिक है ना वो इस काई को ऐसा साफ कर देगी कि तुम सोचते रह जाओगे कि ये क्या जादू हो गया। तो देखिए, ये जो मेरी तुलसी माता की जो क्यारी है, मैंने उसमें भी इसे अच्छे से पूरा लगा दिया है। जितने भी दीवार पे काई जमा है वहाँ वहाँ पे इसे अच्छे से फैला दिया है, क्योंकि चूना काई को निकालने में सबसे अच्छा काम करता है और बिल्कुल भी हमें इस काई को निकालने में मेहनत भी नहीं करनी पड़ती, क्योंकि आँगन है, बार-बार यहाँ पे चलना तो पड़ता ही है हमें, और इससे फिसलने का भी बहुत ज़्यादा डर रहता है, चाहे बड़े हों या बच्चे हों, किसी के भी फिसलने का बहुत डर बना रहता है। और इस काई को हम आसानी से निकाल सकते हैं। आप खुद देख रहे होंगे कि पूरे आँगन में ये काई लग चुकी है। तो मैंने जहाँ-जहाँ मुझे काई दिख रही है वहाँ-वहाँ मैं पूरा अच्छी तरह से इस चूने को स्प्रेड कर दिया है। अब इसे थोड़ा सा घिसने के लिए मैंने यहाँ पे कपड़े धोने वाली जो ब्रश आती है बस उसका यूज़ करने वाली हूँ। आपके पास जो भी स्क्रबर हो आप उसका यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, मैंने बस हल्के हाथों से इसे घिसा और ये अपना काम करना शुरू कर चुकी है। दोस्तों, इसे हमें 15 मिनट या 20 मिनट ऐसे रखने की भी बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ी। आपने देखा होगा कि मैंने इसे बस अभी लगाया और तुरंत ही इसे घिस कर दिखा रही हूँ। ये सारा कमाल ना इस चूने के पाउडर का है, जो कि अपना असर दिखा रही है। देखिए ये कैसे निकलती जा रही है। आपको बिल्कुल भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये चूना ना हंड्रेड परसेंट असरदार नुस्खा है काई को साफ करने का। दोस्तों, इससे पहले भी मैंने क्लीनिंग के कई ऐसे वीडियो आपके साथ शेयर किए हैं, उसे आप ज़रूर देखें। और हाँ दोस्तों, अब तक अगर आपने मेरे चैनल Gharelu Tips and Tricks को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिए। और हाँ, मुझे कमेंट बॉक्स पे एक कमेंट करके तो ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा ये तरीका कैसे लगा। और हाँ दोस्तों, इसके ऊपर थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर आप घिसते जाइए, जिससे कि वो अच्छे से भीग जाए और आसानी से निकलते जाएगा। अब देख रहे हैं पानी छिड़कती जा रही हूँ ताकि काई बहुत आसानी से निकल सके। चूना डालने से काई अपनी जगह छोड़ देती है और सिर्फ हल्के हाथों से इसे ब्रश से रगड़ने की ज़रूरत पड़ती है। अभी मैं आपको पूरा ये निकाल कर दिखाती हूँ, बिल्कुल ही आसानी से ये साफ हो जाएगी।
आपकी चाहे छत हो, चाहे आँगन हो या जिस भी जगह पे ये काई जमा होगी वो सभी अच्छे से निकल जाएगी। तो अब मैंने अच्छी तरह से पानी डाल दिया है इस पे, जहाँ जहाँ काई है वहाँ वहाँ मैंने इसे अच्छे से रगड़ लिया है। आप देख रहे हैं जहाँ पर इतनी मोटी काई थी, जैसे ही मैंने उसमें ब्रश को लगाया, वो भी हल्के हाथों से, ऐसा नहीं कि मैंने बहुत ज़्यादा इसे रगड़ा है, और वो मोटे काई बिल्कुल ही आसानी से बाहर आ गए। तो ये काम किया है इस चूने ने, उसने काई को बिल्कुल गला दिया है, उसके जगह से हटा दिया है और अपने आप काई निकल गई। तो अभी मैंने इस आँगन का सिर्फ थोड़ा सा हिस्सा ही आपको प्रैक्टिकल करके दिखाया है। अभी मैं पूरा आँगन आपको साफ करके एकदम क्लीन करके दिखाऊंगी, जिसे देखकर आपकी आंखें ना खुली की खुली रह जाएगी। दोस्तों तो इसे अब मैं आपको साफ पानी से धोकर दिखाती हूँ कि ये पहले कैसे थी और अब कैसे है। चौंक गए ना? सोचा नहीं होगा कि ये ऐसा भी हो सकता है, लेकिन हाँ दोस्तों, ये ऐसा हुआ है सिर्फ इस ट्रिक से, जो है चूना। अभी तो आपने सिर्फ आधा वीडियो ही देखा है, आगे देखिएगा कि क्या कमाल होने वाला है जब मैं आपको पूरा का पूरा आँगन साफ करके दिखाऊंगी। अब आइए इस दीवार की तरफ, जिसे देखकर कहेंगे कि ये तो नहीं साफ हो पाएगा, लेकिन यही तो चैलेंज है जिसे मैं आपको बहुत ही आसानी से साफ करके दिखाऊंगी, वो भी चुटकियों में, बिना मेहनत, बिना कोई झंझट। बस थोड़ा सा इस पर पानी डाल दीजिए और उसके ऊपर ब्रश या स्क्रबर से आप थोड़ा सा घिस दीजिए। उसके बाद देखिए कमाल, ये कैसे आसानी से निकल जाता है। अब मैं इसे आपको धोकर भी दिखाती हूँ। ये देखिए, हुआ ना जादू, कैसे चमक गई है ये दीवार, कितने अच्छे से साफ हुई है। तो आप इसी तरह से जहाँ जहाँ आपको लगे कि घर में काई जम गई है, तो आप सिर्फ इस चूने के पाउडर का यूज़ करना। और ये मिलता भी कितना सस्ता है, सिर्फ दस रुपए में पूरे आँगन की सफाई हो जाएगी। जिन जगह पर मैंने इसे डाला है वहाँ वहाँ मैं आपको अच्छे से इसे साफ करके दिखाती हूँ। ये देखिए, यहाँ भी हरा हरा है, आपको बिल्कुल सामने दिखा रही हूँ। मैं आपको क्या बताऊँ, इतना मोटा ये हरा हिस्सा था, काई जमा था, ब्रश लगाते ही वो पूरी की पूरी काई ना गल कर निकल गई। और बिल्कुल ये जो दीवार है वो आपको बिल्कुल क्लीन दिखाई दे रही होगी। और बस हल्का सा इसे स्क्रबर से रगड़ ले और आप देखेंगे कि पानी से इसे डालकर धो कर देखेंगे। अब आप देख रहे हैं इतनी मोटी मोटी जो काई ये जमा है, जो परत है, वो कैसे निकलते जा रही है, पूरी लेयर निकल गई है दोस्तों। और जहां मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़ी सी काई रह गई है, वहां पर वापस से थोड़ा सा चूना डाल दीजिए।
और ऐसे ही बस इसे साफ करते रहिए और वहाँ से काई अपनी जगह छोड़ देगी। तो दोस्तों, बहुत ही आसान सा तरीका मैंने आपको बताया है काई साफ करने का। और बारिश के मौसम में ना हमको इस समस्या का सामना तो करना ही पड़ता है। अब आपको मैं वो जगह दिखा रही हूँ जहाँ से करीब करीब पूरी काई निकल चुकी है। ये देखिए, जहाँ जहाँ मैंने चूने का यूज़ किया था वहाँ वहाँ से काई निकल गई है और मैंने इसे अच्छे से साफ पानी से धो भी लिया है। आप देख सकते हैं मेरा आंगन कैसे चमक रहा है, एकदम साफ सुथरा हो गया है। तो कितना आसान है ना ये ट्रिक, आप एक बार तो इसे ज़रूर ट्राई करके देखें। आप देखेंगे आपको हंड्रेड परसेंट सफाई का रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों, तो ये तरीका था जिद्दी गाय को हटाने का। तो कैसी लगी आपको मेरी ये टिप्स, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरा ये तरीका पसंद आया हो तो मेरे चैनल Gharelu Tips and Tricks को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मैं इसी तरीकों के नए नए वीडियो आपके लिए लाते रहती हूँ, तो वीडियो को पूरा देखें, बिल्कुल भी मिस ना करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।